कलर्स के रियलिटी शो बिग बॉस के कारण बहुत सारे कॉमनर्स ऐसे रहे जिन्होंने इंटरिनमेंट इंडस्ट्री में कदम रखा जिसमें सबा सिस्टर्स, रोमिल चोधरी, दीपक ठाकुर जैसे नाम शामिल हैं वेल आपको बता दें इन सब के अलावा फैंस की चहेती आर्शी खान भी वालिवुड में जल्द ही अपना डेब्यू करने वाली हैं येस ये बड़ी न्यूज आ रही है लीडिंग डेलीज की तरफ से जहां आर्शी खान को वालिवुड का एक प्रॉजेक्ट हांत लगा है पिशली बार पॉलिटिक्स जॉइन करने के वज़े से आर्शी खान सुर्ख्यों में आई थी मगर रीसेंटली उन्होंने पॉलिटिक्स से भी क्वेट कर दिया है इसके पहले के मार्शी खान के आपकमिंग प्रॉजेक्ट की इन्फरमेशन आपके साथ शेयर करें आई आप वो आर्शी के वर्द्स में ही बताएं कि आर्शी ने पॉलिटिक्स क्यों छोड़ा वॉच्ट वीडियो कि एक नेता शायद इन सब चीजों में अच्छा ना लगे और आप स्टेज पे परफॉर्मस कर रहे हो नाच रहे हो पब्लिक आपको चीर्स कर रही है तो वो चीज शायद एक नेता के ओपर अच्छी ना लगे तो अभी मेरा टाइम इंडस्ट्री में काम करने का और जैसे मेरा वक्त खत्म हो जाएका वैसे मैं जल्दी खत्म नहीं होने दोंगी तो तब मैं पॉलिटिक्स जॉइन करूँगी तो आपको आर्शी खान को प्रेशराइस करने वाला कोई पैदा है ये तो हो गई आर्शी के पॉलिटिक्स छोड़ने की बात आई अब उस फिल्म की बात करें जहां हम आर्शी खान को परफॉर्म करते हुए देखेंगे अपकमिंग बॉलिवुड फिल्म है रहम दिल कातल जहां आर्शी खान हमें एक आईटम सॉंग में अपने डांसिंग स्किल्स दिखाती हुई नजर आएंगी आर्शी खान के इस डांस आईटम नंबर का टाइटिल है छमक छलो आर्शी ने इस बारे में बात करते हैं बताया कि वह फिर्स टाइम बॉलिवुड मूवी में कुछ भी काम करने जा रही है उन्होंने ये बी कहा कि उनके फैंस उन्हें बॉलिवुड मूवी इनड़िस्ट्री में देखकर बहध ही खोश होंगे और RC को उम्मीद है कि ये डान्स आइटम तो बस उनके लिए एक शुरुवात है आगे लाइफ में उन्हें बहुत सारे प्रोजेक्ट मिलेंगे जिस वज़े से वो वॉलिवुड में अपने आपको एक सक्सेस्फुल अदाकारा के तौर पे स्टैबलिश कर पाएंगी जल देखना होगा कि RC खान कितनी जल्दी अपने इस टाइटल सॉंग शूट करती है और उसकी बिहाइंड दस सीन्स हमारे साइट शेयर करती है फिलाल रिष्टा टीवी का में इतना ही ने फेवरिट शो और एक्ट रैक्टर से से रिलेटेड अबडेट के लिए आप करें रिष्टा टीवी का को अभी सब्सक्राइब